हेलो दोस्तों, वेलकम टू लीकोड इंडियन देखे, सेप्टमबर में अर्बियाई का जितना भी सर्कूलर इशु हुआ था उन सबको हमने बहुत ही डीटेल वे में एक सेपरेट लेक्चर में कवर किया हुआ है अब आज के इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं? दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, चालीस मिनट के आसपास का वो लेक्चर है, आप उसको पहले अटेंड कर लिजे और फिर आप यहां पे मेरे साथ इन कोस्टन को सौब करने का ट्राइग कीजे तब आपको चीजे अच्छे से समझ में आएगा और आप आसानी से सौल्व भी कर लेंगे इसके अलावा देखिए कुछ लोग PDF का डिमांड कर रहे थें, तो एक टेलीग्राम चैनल को क्रियेट कर दिया गया है वहाँ पे जाकरके आपको इस लेक्चर का और जो अर्बिया सर्कूलर का डिटेल एक्स्प्लिशन वाला लेक्चर है, उसका भी PDF आपको मिल जाएगा उस टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है तो चलिए आप सुरू करते हैं, आपके सामने questions आयागा और try कीजेगा मेरे साथ इन questions को solve करने का आप चाहे तो बीच में आप pause भी कर सकते हैं, question को आप पहले खुद से solve करने का try कीजेगा उसके बाद फिर जो right answer होगा वो play करके सुनिएगा तो चलिए सुरू करते हैं, देखे सबसे पहला सवाल जो हमारे सामने है इस सवाल में आप से क्या पूछा जा रहा है, कि हाल ही में अभी Reserve Bank of India के द्वारा UPI के लिए कौन से नए feature को introduce किया गया है, UPI के scope को expand करने के लिए ये आप से सवाल में पूछा जा रहा है, देखे चार option है आपके पास और इसका जो right answer है, वो है option D, pre-sanctioned credit line can be linked to UPI तो अब RBI ने बोला है, कि अगर आपके पास pre-sanctioned credit line है, जो कि आपको bank के तरफ से issue किया गया है तो उसको आप UPI से link करके transaction कर सकते हैं सबसे पहली बात तो credit line क्या होता है, तो देखे जैसे आपको bank के तरफ से credit card provide किया जाता है उसी प्रकार से bank के तरफ से लोगों को credit line भी issue किया जाता है credit line में एक limit होता है, माल लीजे कि आपको 1,00,00 रुपे तक का credit line issue किया गया है इसका मतलब होता है कि आप 1,00,00 रुपे तक का borrowing bank से कभी भी कर सकते हैं ये होता है credit line, तो RBI ने क्या कहा है, RBI ने कहा है कि अब अगर आपको bank के तरफ से pre sanction credit line issue किया गया है, तो उसको आप UPI से link करके transaction कर सकते हैं अभी तक ऐसा नहीं था, अभी तक आप savings account को link करते थें, overdraft account के through transaction करते थें, prepared wallet के through transaction करते थें और credit card को भी आप UPI से link करके transaction करते थें, लेकिन अब अगर आपके पास credit line है, bank के तरफ से issue किया गया, तो उसको भी आप UPI से link करके transaction कर सकते हैं यह हो गया हमारा पहला सवाल, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे सवाल को देखते हैं इस सवाल में क्या पूचा जा रहा है, इसमें आपसे सबसे पहले तो यहाँ पे बोल दिया गया है, कि recently अभी RBI ने pre-sanctioned credit line को अलाव किया है, कि इसको आप UPI से link करके transaction कर सकते हैं अब इसके regarding आपसे सवाल पूचा जा रहा है, कि किसको issue किया गया credit line को आप link कर सकते हैं UPI से, देखें यहाँ पे exactly पूचा क्या जा रहा है, बैंक के तरफ से individuals को भी credit line issue किया जाता है, और businesses को भी credit line issue किया जाता है, तो किसको issue किया गया credit line को add किया जा सकता है UPI से, यह exactly सव श्राइब चार आपके पास और इंडिविजवल और और ऑप्षन डी प्रोफेशनल देखें जो राइट एंसर है वह है ओप्षन ए इंडिविजवल इंडिविजवल को स्केडूल commercial bank के द्वारा जो credit line issue किया जाता है उसको आप UPS से लिंक करके transaction कर सकते हैं यह हो गया हमारे पास चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं तो यह हमारा question no.3 कि इसमें क्या पूछा जा रहा है इसमें सबसे cash के form में maintain करके रखना होता है जिसको हम cash reserve ratio कहते हैं cash reserve ratio का definition आपको यह बता दिया गया है अब आपसे पूछा जा रहा है कि अभी bank को के लिए current cash reserve ratio क्या है यह सवाल आपसे पूछा जा रहा है चार option है इसका और देखिए जो राइट एंसर है वो है option D 4.50% अभी cash reserve ratio है बैंक के लिए यानि कि बैंक का जो total deposit है उसका 4.50% बैंकों को liquid cash के form में RBI के पास maintain करके रखना होता है यह हो गया हमारा question number 3 आगे बढ़ते है next question को देखते है देखे इस question को किस तरीके से frame किया गया है सबसे पहले इस question में आपको बता दिया गया है कि RBI ने अभी ICRR को announce किया है temporary measure के तोर पे banking system के अंदर जो access liquidity है उसको absorb करने के लिए अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कितने percent ICRR को RBI ने announce किया है ICRR का मतलब क्या होता है incremental cash reserve ratio तो कितने percent incremental cash reserve ratio को RBI ने announce किया है यह आपको यहाँ पे बताना है देखे चार option है आपका जो right answer हो का जली से बताएए वो क्या है option D 10% तो बैंकों को RBI ने कहा कि 19 में 2030 और 28 जुलाई 2030 के बीच में बैंकों के अंदर जो total deposit में increase आया है तो उस increased amount का 10% बैंकों को incremental cash reserve ratio के तौर पे RBI के पास maintain करके रखना होगा यह RBI ने कहा था अब देखे RBI के दोड़े यह फैसला क्यूं लिया गया था तो जैसा कि आपको पता है कि में के महिने में RBI ने announce किया था कि 2,000 रुपय का जो note है जितना भी note है circulation में उसको circulation से निकाला जाएगा तो इससे क्या हुआ लोगों के पास जो भी 2,000 रुपय का note था लोगों ने उनको बैंक में यह तो जमा कर दिया यह तो एक्स्चेंज कर दिया जिसके वैसे हुआ क्या कि बैंकिंग सिस्टम के अंदर बहुत ज्यादा लिक्विडिटी आ गया तो उस लिक्विडिटी को एब्सॉर्व करने के लिए RBI ने बैंकों को कहा कि आप जो 4.5 परसेंट का क्या सजर्व रेशियो मेंटेन करते हैं उसके अलावा आपको जो इंक्रीज रमाउंट है डिप एक्सिस लिक्विडिटी है उसको अब्सॉर्व करने के लिए तो यह सवाल था चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे को देखते हैं इस कोस्टिन में आपसे क्या बोला जा रहा है कि अभी डिसाइड किया है कि वह इंक्रीमेंटल क्यास रिजर्व रेशियो के अंडर आर्भी अपसे पूछा जा रहा है कि तो यह आप से पूछा जारा है कि कितने अट विज़ocyst में अप्प्शन भीजेस्जी श्रीचशरु है तो यह है यहाँ पे आपके पास Option amigo घ्य 59 वो है option B, 3, 3 faces में RBI ने निर्ने लिया है कि वो incremental cash reserve ratio को discontinue करेगा, ये question था, अब किस तरीके से 3 faces में incremental cash reserve ratio को discontinue किया जाएगा, देखें यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो पहले face में 25% incremental cash reserve ratio के तौर पे amount maintain था, उसको RBI release कर देगा, फिर 25% release कर देगा, और उसके बाद फिर 50% ICRR जो maintain है, उसको RBI release कर देगा, 7 October 2030 को, तो ये होगे हमारा question, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे question को देखते हैं, देखें इस question में आपसे पूछा जा रहा है, कि अभी हाल ही में जो recent development आया है, responsible lending conduct के उपर, तो RBI ने regulated entities को, कितने दिनों के अंदर कहा है, कि वो property document को release कर देगा, अगर कोई borrower loan का repayment कर देता है, तो repayment के कितने दिनों के अंदर, regulated entities को, उसके पास जो property document होगा, उसको release करना होगा, तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, number of days आपसे पूछा जा जा रहा है, जल्दी से बताए क्या होगा इसका right answer, देखें इसका जो right answer होगा, वो है option C, 30 days, अगर किसी borrower ने regulated entity से loan लिया हुआ है, मा लीजे कि अपना कोई उसका movable property है, जैसे कि उसका घर है, अपने घर को गिरवी रख करके उसने bank से loan लिया है, अब यहाँ पर उसने loan का repayment कर दिया, तो loan के repayment होने के within 30 days, regulated entities को अब क्या करना है, जो उसके घर का original property document उसके पास है, उसको release करना है, यह RBI का भी recent development आया है, responsible lending contract के उपर, और इसी से जुरावा यह सवाल था, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे question को देख लेते हैं, देखें इस सवाल में आपसे यह पुछा जा रहा है, कि अगर कोई regulated entity within 30 days, जो movable या immowable property document है, उसको release नहीं करता है, borrower के द्वारा loan का full repayment कर दिया गया है, तीस दिन से ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन उसके property document को release नहीं किया गया है, तो इस case में regulated entities को borrower को compensate करना पड़ेगा किस rate के हिसाब से, यह आपसे पुछा जा रहा है, देखें यहाँ पे जो right answer है, वो है option B, rupees 5000 for each day, तो जितना भी दिन डिले होगा, हर दिन का 5000 रुपया करके, जो regulated entity है, उसको compensate करना पड़ेगा borrower को, देखें सबसे पहले तो अगर regulated entity within 30 days, original property document release नहीं करता है, तो सबसे पहले उसको borrower को बताना पड़ेगा, कि यह डिले हो क्यों रहा है, क्या reason है डिले का, और अगर regulated entity का गलती होगा, उसके गलती के विज़े से डिले होडा होगा, तब यह जो 5000 रुपया fine है, वो compensation है, वो regulated entity को borrower को देना पड़ेगा, हर दिन का, यह question था, आगे पड़ते हैं, दूसरे question को देखते हैं, देखें इस question में क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पे पूछा जा रहा है, कि अभी जो recent RBI का directive आया है, responsible lending conduct के उपर, तो इसके हिसाब से, एक ऐसा case जहाँ पे regulated entity के पास जो original property document है, वो loss हो गया, या वो damage हो गया, तो इस case से related, जो options में sentences है, तो इन में से कौन सा sentence सही है, यह आप से सवाल में पूछा जा रहा है, देखें, option A में क्या बोला जा रहा है, कि तीनों, चारों options को देखते हैं, option A मे borrower का मदद करेगा, कि वो किस तरीके से duplicate property document को अवेल कर सकता है, यह option A में बोला जा रहा है, option B में बोला जा रहा है, कि इस तरह के case में regulated entities responsible नहीं होगा, किसी भी तरह के loss या damage के लिए, option C में क्या बोला जा रहा है, option C में बोला जा रहा है, कि borrower को duplicate, क्यूंकि जो original property document है, वो bank के दौरा, bank के पास जो था, वो loss हो गया है, या वो damage हो गया है, तो इस case में borrower को duplicate property document अवेल करने में जो भी खर्च आएगा, वो खर्च को regulated entities bear करेगा, यह option C में बोला जा रहा है, और option D में बोला जा रहा है, कि option A और option C, दोनों सही है, तो यहाँ पे जल्दी से बता जा रहा है, बोथ A and C are correct, तो यहाँ पे एक ऐसा case जहाँ पे regulated entities के पास जो औरीजिनल property document है, वो loss हो गया है, या damage हो गया है, तो इस तरह के case में regulated entities borrower का मदद करेगा, कि किस तरीके से duplicate copies of property document अवेल किया जाए, और option C में जो बोला जा रहा है, कि regulated entities जो भी खर्च आएगा, borrower को duplicate property document अवेल करने में, तो वो खर्च भी regulated entities ही bear करेगा, तो इसलिए option A भी सही है, और option C भी सही है, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे question को देखते हैं, I hope आपको ये वाला question समझ में आ गया होगा, और देखें, comment में जरूर बताइगा कि question का level क्या है, क्या आपको question बह क्ष़ान मंत्री नरेंदर मोदी जी के द्वरा, विश्व कर्मा श्कीम को लौँच किया गया है, विश्व कर्मा जैनती के अफसर पे, तो अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इस scheme को किन लोगों के लिए लौँच किया गया है, किन लोगों को benefit महुचाने के और ऑप्शन बी स्टूडेंटक्शन सी एंड क्राफ्ट्स पीपल नन अब अब जल्दी से प्टाइगे क्या होगा इसका राइट एंसर है वह एंड फिपल तो इस स्कीम को डिजाइन किया गया है जो ट्रेडिशनल आटीशन से क्राफ्ट्स पीपल है यानि की जो पारंपड लोहार, सोनार जो मिटि का बर्दन बनाता है यो लकडी का समान बनाता यो मूर्ति बनाता है तो यह सारे क्या कर रहे हैं अपने कला का इस्थमाल करके अलग-अलग चीजों को बना रहे हैं तो इन लोगों के लिए विश्व कर्मा स्कीम को प्रधान मंत्री के द्वारा लॉंच किया गया विस्व कर्मा जैनती के अफ़तर पे तो राइट एंसर जो है इसका क्या है option C, artisans and crafts people चलिए आगे बढ़ते हैं next question को देखते हैं देखे इस सवाल में आपसे पूछा जा रहा है कि विस्व कर्मा स्कीम के तहए जो artisans और crafts people है उनके लिए maximum limit क्या है collateral free credit support का तो आपका यहाँ पर राइट एंसर क्या होगा जल्दी से बताइए तो यहाँ पर जो राइट एंसर है वो है option C, 3 लाक रुपए देखे जो artisans है जो craft people है वो PM विस्व कर्मा स्कीम के तहत maximum 3 लाक रुपए तक का collateral free credit support पा सकते हैं अब देखे यहाँ पर पहले ट्रैंच में उनको 1 लाक रुपए तक का collateral free credit support दिया जा सकता है और अगर उन्होंने 1 लाक रुपए का repayment कर दिया तो उसके बाद दूसरे ट्रैंच में वो और 2 लाक रुपए तक का collateral free credit support पा सकते हैं 5% के consensional interest rate पे तो maximum limit क्या हो गया जो total limit है वो क्या हो गया collateral free credit support का 3 लाक रुपए तो यह सवाल में आपसे पूछा जा रहा था आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखिए इस question में पूछा जा रहा है कि PM विस्व कर्मा scheme के तहएत artisans और crafts people को benefit महुचाने के लिए कितना budget allocate किया गया है तो जो right answer है वो है option D 13,000 करोर इस scheme के तहए 13,000 करोर रुपए का budget allocate किया गया है artisans और crafts people को benefit महुचाने के लिए और यह 13,000 करोर रुपया 5 साल के लिए allocate किया गया है financial year 2013-2024 से लेकर के financial year 2027-28 तर तो budget इस सवाल में आपसे बूचा जा रहा था PM विस्व कर्मा scheme का चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए जो next question हमारे सामने है उसमें क्या बोला जा रहा है तो यह भी PM विस्व कर्मा scheme से जुरावा सवाल है इसमें आपसे बोला जा रहा है कि PM विस्व कर्मा scheme के तहट जो beneficiaries हैं उनको skill training period के दोरान हर दिन का कितना stipend दिया जाएगा यह सवाल में आपसे पूछा जा और क्राफ्स पीपल है उनको skill training period के दोरान हर दिन का 500 रुपया दिया जाएगा stipend के तौर और यहां पे जब उनका training खतम हो जाएगा तो अगर उनको model tools purchase करना है कोई machine purchase करना है तो उसके लिए इसी scheme के तहट 15,000 रुपय का grant भी दिया जाएगा तो यह आपसे सवाल में पू पर आपसे सवाल पूछ लें तो चलिए आगे बर दें दूसरे question को देखता है कि इस question में पूछा जा रहा है कि इन में से किसके द्वारा data quality index को तयार किया जाता है चार option है आपके पास option a credit institutions option b nbfc option c credit information companies option d none of the above जल्दी से बताएगा राइट एंसर क्या होगा इसका इसका एंसर है वह है option c credit information companies credit information companies के द्वारा data quality index को प्रिपेर किया जाता है अब देखे सबसे पहले तो यह जो credit information companies है यह होता क्या है इसको थोड़ा से समझ लेते हैं बहुत ज्यादा detail में नहीं जाएंगे क्यूंकि अल्रेडी यह covered हैं देखे जो यह credit information companies है यह क्या करता है अलग- financial institutions से लेंडर से और जो credit granting entities है उन सबसे data collect करता है और फिर इसको compile करके credit report तयार करने का काम करता है अब होता क्या है कि जब bank non banking financial institutions यह किसी को loan grant कर रहे होते हैं किसी को credit card issue कर रहे होते हैं तो इस case में यह credit information company का जो report होता है जो score होता है उसको refer करते हैं उस borrower के credit worthiness को check करने के लिए तो यह काम होता है credit information companies का अब यहां पर हम समझते हैं कि data quality index क्या है जिसको की credit information companies के द्वारा तयार किया जाता है तो देखिए जून 2014 में RBI ने क्या कहा इन credit information कंपनियों को कि इनके पास जो भी credit institutions है जैसे कि banks है और जो financial institutions है इनके द्वारा जो credit information कंपनि के पास data submit किया जाता है तो उसके quality को assess करने के लिए credit information कंपनियों के द्वारा data quality index को तयार किया जाएगा यह जून 2014 में RBI ने direction दिया तो यह होता है data quality index यह credit information कंपनियों के पास data submit किया जाता है credit institutions के द्वारा तो उसके quality को assess करने के लिए data quality index को तयार किया जाता है जून 2014 में RBI ने इसके लिए direction issue किया था अगर आपको इसको और थोड़ा detail में जानना है तो आप जो already video uploaded है जहां पे September month में जितना भी RBI का circular issue हुआ था उसको हमने कबर किया है तो वहां पर जाकर के आप इसको देख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखें यहां पर पूछा जा रहा है कि कौन से साल में RBI की दोरा data quality index को introduce किया गया है तो क्या होगा इसका right answer option C 2014 2014 में RBI ने data quality index को introduce किया आगे बढ़ते हैं जो credit information companies है उसके तोहारा अब data quality index को तयार किया जाएगा दो और सेग्मेंट के लिए तो यहां पर पोला जा रहा है कि वो दो और सेग्मेंट क्या है चार option है और यहां पर जो right answer है वो है commercial and microfinance segment देखें credit information companies अब commercial or microfinance segment के लिए भी data quality index को तयार करेगा अभी तक क्या होता है अब ही तक जो यहां पर credit information companies है वो consumer segment के अंदर जो data submit किया जाता है तो उसके लिए data quality index का इस्तमाल करता है उसके quality को assist करने के लिए data quality index का इस्तमाल करता है लेकिन अब क्या है commercial और micro finance segment के अंदर भी जो data submit किया जाएगा credit information company के पास तो उसके quality को index करने के लिए वो data quality index को तयार करेगा I hope आपको समझ में आ गया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देख लेते हैं देखे यहां पर हमारे पास जो question है उसमें आपसे पूछा जा रहा है कि अभी फिलहाल हमारे देश में कितना credit information companies है जिसको की RBI के तरब से certificates of registration provide किया गया है जल्दी से बताएगे क्या होगा इसका right answer देखे इसका जो right answer होगा वो है option D अभी हमारे देश में चार credit information companies है जिसको की RBI के तरब से certificate of registration provide किया गया है अब यह चार credit information companies कौन-कौन सा है इसको देख लेते हैं सबसे पहला है Credit Information Bureau Limited दूसरा है Equifax Credit Information Services Private Limited तीसरा है Experience Credit Information Company of India Private Limited और चौथा है CRIF High Mark Credit Information Services Private Limited तो यह चार credit information companies है जिसको की RBI के तरब से certificates of registration provide किया गया है आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखे इस सवाल में आपसे क्या पूछा जा रहा है कि जो credit information companies है उनके दौरा अब data quality index को provide किया जाएगा commercial और micro finance segment के लिए भी तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि कब तक जो data quality index है वो commercial और micro finance segment के लिए भी provide किया जाएगा यहाँ पे आपसे timeline पूछा जा रहा है तो देखे जो right answer है वो है option A 31 March 2024 तक credit information company को जितना भी credit institutions है जो भी banks है financial institutions है उन सब को commercial और micro finance segment के लिए data quality index provide कराना होगा right answer क्या होगा यहाँ पे option A 31 March 2024 आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखे इस question में क्या बोला जा रहा है कि credit information company के द्वारा data quality index को commercial और micro finance segment के लिए provide किया जाएगा numeric scores के form में जितना भी member credit institutions है उन सब को तो यहाँ पर यह किस हिसाब से provide किया जाएगा data quality index option A में बोला जा रहा है on monthly basis option B में है on yearly basis option C में है half yearly basis और option D में है by monthly basis तो जो right answer है वो है on monthly basis option A जितना भी credit member credit institutions है सबसे पहले तो देखिए जो credit institutions है जो भी banks है financial institutions है उनके लिए यह अनिवारी है कि वो कम से कम एक credit information कंपनियों के member होने चाहिए तो यहाँ पर आप क्या बूला जा रहा है कि जो credit information कंपनिया है वो सभी member credit institutions को monthly basis पे commercial और micro finance segment के लिए data quality index को provide करेगा और यह किस form में provide किया जाएगा numeric scores के form में provide किया जाएगा समझ में आ गया आगे बढ़ते हैं देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या सवाल है इस सवाल में पूछा जा रहा है कि surface i act को 2002 में लागू किया गया था इन में से किस चीज को address करने के लिए किस issue को address करने के लिए 2002 में surface i act को लागू किया गया था यह आपसे सवाल में पूछा जा रहा है देखिए क्या क्या option है option a banks credit growth option b nbfc's regulation option c npas option d none of the above देखिए जो right answer है वो क्या होगा option c npas जो npas का समस्या है उसको address करने के लिए surface i act को 2002 में लागू किया गया था आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखिए यहां पी जो हमारे पर सवाल है इसमें पूछा जा रहा है कि as per recent RBI circular RBI के recent circular के हिसाब से regulated entities अगर किसी borrower के secured asset के उपर कबजा करता है तो उस borrower से जुरा हुआ जो information है वो इसको display करना होगा तो यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि इस तरीके का जो पहला लिस्ट है वो regulated entities को अपने website पे कितने दिनों के अंदर डिस्प्ले करना होगा इस तरीके का पहला लिस्ट और देखें यहां पे जो right answer है वो क्या है जली से बताइए यहां पे जो right answer है वो है option d within six month विदिन six month regulated entities को अगर वो किसी borrower के secured asset के उपर कबजा करता है सर्फिस आई एक 2002 के तहए तो borrower से जुरा हुआ जो जानकारी है वो उसको डिस्प्ले करना होगा अपने website के उपर इसके अलावा देखें विदिन six month इस तरीके का पहले list को उसको अपने website पे डिस्प्ले करना होगा उसके बाद monthly basis पे उसको इस list को अपडेट भी करना होगा regulated entity को समझ में आ गया इस सवाल आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखें इस question में आपसे पूझा जा रहा है कि RBI के दोड़ा जो data around किया गया है उसके हिसाब से 19 में 2023 तक हमारे देश में 2000 रुपय के note कितने value के 2000 रुपय के note circulation में थे 19 में 2023 तक और यहाँ पे जो right answer है वो क्या होगा यहाँ पे जो right answer है वो है option C 3.56 लाग करोर value के 2000 रुपय के note हमारे देश में 19 में 2023 तक circulation में थे आगे बढ़ते हैं दूसरे question को देखते हैं देखें यहाँ पे इस question में आपसे क्या पूझा जा रहा है कि किस date से भारत के अंदर जो banks हैं उनको कहा क्या है कि वो 2000 रुपय के note लोगों से accept नहीं करेंगे ल नहीं तो इसको exchange कर सकते हैं यह यहाँ पे आपसे date पूझा जा रहा है और इसका जो right answer होगा वो आपको बताना है comment में जरूर इसका right answer क्या है यह आप comment में बताईएगा I hope आपको जितना सारा भी questions हमने यहाँ पे discuss किया है वो सब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा थैंक्यू फर वॉचिंग